क्या आपने कभी दो मदर्स का कॉन्वर्सेशन सुना है, स्पेशली न्यू मदर्स जिनके न्यू बॉर्न बेबी है, छः महीने का बेबी है, एक साल का बेबी है या दो साल का बेबी है, वो चाहे दुनिया के किसी भी पार्ट की किसी भी कंट्री की मदर हो, आप ये चीज़ ज़रूर नोटिस करेंगे कि हर मदर अपने बेबी को दूसरे बेबी से कंपेयर ज़रूर करती है। पर क्या आपको लगता है कि दो बेबीज के बीच में कंपैरिजन करना ठीक है? चलिए इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ कुछ ऐसे एरियाज जहां पे दो मदर्स जरूर अपने बेबी को दूसरे बेबी से कंपेयर करती है। इसमें मैं ये भी बताऊंगी इन कंपैरिजन्स को कैसे हम इग्नोर करके आगे बढ़ सकते हैं। So without further delay let's get started. सबसे पहला कंपैरिजन जो होता है वो होता है बेबीज के माइलस्टोन्स का। बेबी डेवलपमेंट में माइलस्टोन्स कह लीजिए ऐसे पड़ाव होते हैं जहां पे बेबी जैसे बैठना शुरू करता है या चलना शुरू करता है या घुटनों के बल क्रॉल करना शुरू करता है, तो इन पड़ावों को हम कहते हैं माइलस्टोन्स। इन माइलस्टोन्स को, इन पड़ाव को क्रॉस करने की या हिट करने का जो विंडो होता है वो काफी वाइड होता है babies. I know of cases जहां बेबी ने नाइन मंथ्स में चलना शुरू कर दिया and there is another case जहां बेबी ने अट्ठारह महीने में चलना शुरू करा। इनफैक्ट बहुत से मॉम्स ग्रुप में भी आप नोटिस करेंगे ऐसे क्वेश्चंस आते हैं कि मेरा baby so and so age का है, अभी तक वो क्रॉल नहीं कर रहा या अभी तक वो चल नहीं रहा, is this normal? Naturally human nature के चलते हम समझने की कोशिश नहीं करते हैं कि ये विंडो काफी वाइड होता है, जरूरी नहीं है बच्चे में किसी तरीके का डेवलपमेंटल डिले हुआ हो। क्या करें जब इस तरीके का कंपैरिजन आपके सामने आए? रिसर्च ये कहती है कि अगर आपका baby milestones को उस नॉर्मल रेंज जिसको मैं विंडो कह रही हूँ उसके अंदर ही अचीव करता है तो इस चीज से कोई फर्क नहीं पड़ता है कि उस रेंज में भी कितनी जल्दी आपके बेबी ने माइलस्टोन अचीव करा है। इसको और अगर सिंपल शब्द में मैं आपसे बताऊं तो किस मंथ में बेबी ने चलना शुरू करा है, इससे उसकी लाइफ का, उसकी डेस्टिनी का कोई भी मतलब नहीं है। तो एज अ रिजल्ट ये कंपैरिजन भी टोटली फ्यूटाइल होता है एंड वेस्टेज ऑफ टाइम होता है। बेस्ट तरीका ये है कि आपके बेबी के जो करंट स्किल्स हैं, जो करंट उसकी एक्टिविटीज हैं, उसी को एंजॉय करिए। दूसरा होता है स्लीप का कंपैरिजन। दो न्यू पेरेंट्स को आप अगल बगल बैठा दीजिए और ये क्वेश्चन आपके कान में जरूर पड़ेगा, does he sleep through the night? क्या ये पूरी रात सोता है? There are some babies who sleep like a dream, जो बहुत आराम से सोते हैं, and there are some babies जो थोड़ी सी आवाज पे भी उठ जाते हैं। ये कह लीजिए रात में सोते ही नहीं है। क्यों गुस्सा आता है ना? Friend's baby is sleeping through the night and your baby is not sleeping. क्या करें इस सिचुएशन में? इस टाइम अंदर ही अंदर गुस्सा होने के बजाय आप सिंपली उससे पोलाइटली पूछ सकते हैं, तुम ऐसा करती हो जिससे तुम्हारा बेबी पूरी रात सोता है। Instead of dwelling on these super sleeper babies, why don't you focus on finding a solution so that you get some quality sleep. आप चाहें तो बेबी को स्लीप ट्रेन कर सकते हैं क्राई आउट मेथड से या नो टीयर मेथड से। बेस्ट है no tear method, cry out method मत यूज करिए बेबी के लिए, I personally don't like it. अगर आपको लगे कि आपका बेबी स्लीप ट्रेनिंग के लिए रेडी नहीं है तो सिंपली आप किसी की मदद ले सकते हैं, आप अपने स्पाउस की मदद ले सकते हैं, अपने नेबर की मदद ले सकते हैं, अपने पेरेंट्स की मदद ले सकते हैं, अपने फ्रेंड्स की मदद ले सकते हैं, जहां पे you hand over the baby to your spouse और टू योर नेबर और आप थोड़ी सी क्वालिटी स्लीप लेके फ्रेश फील कर सकते हैं। और कहीं भी किसी भी गैदरिंग में अगर आपको लग रहा है कि स्लीप का कंपैरिजन हो रहा है तो simply tune out, change the topic. हाँ, एक चीज जरूर याद रखिए, this too shall pass. अब बारी आती है बिहेवियर के कंपैरिजन्स की। Our children do belong to us but we don't own their temperament. कहना बहुत आसान है, जब कभी ऐसी सिचुएशन आती है where your baby is crying hysterically, बहुत जोर से रो रहा है किसी लाइब्रेरी में, किसी स्टोर में, डेफिनेटली पेरेंट्स के लिए बहुत एम्बैरेसिंग हो जाता है। तो अब करें क्या? सबसे पहली चीज तो आपको आंखों देखी चीज पे यकीन करना चाहिए, बट कंप्लीटली नहीं। Because I have seen children who behave perfectly in public, little while back they have thrown huge fits in their house. तो बेबीज के संग जेंटल करेक्शन और जेंटल डिसिप्लिन की टेक्निक्स आप जरूर यूज करिए उनको करेक्ट करने के लिए। जब कभी भी आपका बेबी या toddler कुछ भी अनप्लेजेंट चीज करे या कोई डिस्ट्रक्टिव चीज करे या कोई डेंजरस चीज करे, जहां तक बिहेवियर या पर्सनालिटी की बात होती है बेबीज की, toddlers की, एक्सेप्टेंस इज द की। आप अगर एक सोशल बटरफ्लाई हैं बट आपका बेबी अगर अपने शेल में रहना पसंद करता है तो वो उसका अपना इंडिविजुअल नेचर है। आपको फुटबॉल बहुत पसंद है बट आपके बेबी को फुटबॉल से दूर दूर तक या किसी भी बॉल से फॉर दैट मैटर दूर दूर तक कुछ लेना देना नहीं है, तो ये भी उसका अपना पर्सनल नेचर है, उसका अपना इंडिविजुअल नेचर है। और आपको और मुझे एज पेरेंट्स अपने आप को थोड़ा थोड़ा स्ट्रेच करना पड़ेगा। And trust me, this is the best gift that you can give to your child. Gift is of acceptance, accepting them the way they are. बहुत सी चीजें अपने आसपास देख के और खुद भी एक्सपीरियंस करके I have come to realize it is not going to benefit my daughter if I compare her with other children. I want her to grow up with self confidence and with the belief that she is unique. Babies का ही नहीं, कभी-कभी एक थोड़ा सा स्पाउस का भी कंपैरिजन हो जाता है उस कॉन्वर्सेशन में। मेरी दो फ्रेंड्स ए और बी का कॉन्वर्सेशन सुनिए। ए ने बी से कहा, मेरा हस्बैंड बिल्कुल मेरी मदद नहीं करता है नींद पूरी करने में। वेरएज बी ने ए से कहा कि नहीं, मेरा हस्बैंड तो लॉन्ड्री भी कर देता है, मेरा हस्बैंड घर भी साफ कर देता है, मेरा हस्बैंड खाना भी बना देता है और बच्चे को देख भी लेता है। इनफैक्ट जब मैं सुबह सो के उठती हूँ तो वो ब्रेकफास्ट भी रेडी रखता है। अब आप इमेजिन करिए ए के लिए कितना फ्रस्ट्रेटिंग होगा। कपल ए को बिल्कुल भी नहीं पता है कि कपल बी किस तरीके के चैलेंजेस से गुजर रहा है। कुछ समय बाद मुझे कपल ए मिली एंड she told me कि डेफिनेटली कपल बी का हस्बैंड बहुत सपोर्टिव है, बट उसमें वो क्वालिटीज नहीं है जो मेरे हस्बैंड में है। Best way is to talk it out. Actually baby का पूरा भार आप नहीं संभाल सकते हैं, तो you can definitely divide your work and if needed you can involve other family members also managing other household chores. Last comparison जो होता है वो होता है homemaking comparison. एक मदर एज अ होम मेकर कैसी है? आई एम श्योर मॉमीज ये सिचुएशन आपके सामने आई होगी जहां आपने किसी मदर को देखा होगा और सोचा होगा छोटा बेबी होने के बावजूद she looks so fresh and everything is so neat and organised, whereas your own house is a complete wreck. होगा ना ऐसा कि why can't I be like her. तो एक बात जान लीजिए, अगर आप कंटिन्यूअसली अपने आप को एक सुपर मॉम बनाने की कोशिश करेंगे, you will all the time feel drained and stressed out.
ऐसी सिचुएशन में क्या करना है? अपनी स्ट्रेंथ्स पे फोकस करिए, स्पेशली अपनी पेरेंटिंग स्ट्रेंथ्स पे फोकस करिए। Focus on what are you most proud of as a parent. Definitely उन एरियाज में इंप्रूव कर सकती हैं आप अपने आप को वीक समझ रही हैं, प्रोवाइडेड यू वांट टू। और क्यों नहीं आप इस चीज को समझने की कोशिश करते हैं कि क्या पता आप खुद एक सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन हो for so many other mothers around you. So stay positive. अगर किसी और किस्म का कंपैरिजन आपने देखा है न्यू मदर्स करती हैं या मदर्स फॉर दैट मैटर करती हैं, तो कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइए। पसंद आया है तो उसे लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। I will see you very soon in the next video. Bye for now.